Jojo Kids.
मछली और मोर। नदी के किनारे एक सुंदर सा मोर रहता था जो नदी में रहने वाली सोना मछली का सबसे अच्छा दोस्त था। दोनों पूरा दिन साथ में रहते। मोर रोज मछली से मिलने आया करता था। एक दिन मोर ने देखा कि एक मछुआरा बहुत सी मछलियों को पकड़ने के लिए जाल बिछा रहा था। हे भगवान, अब क्या होगा? मेरी दोस्त सोना अभी आती ही होगी मुझे मिलने। आज तो उसे ये मछुआरा कहीं अपने साथ ही ना ले जाए। मुझे कुछ करना चाहिए। हे भगवान, मेरी मदद करो। तभी उसने पास ही खेल रहे चूहे से मदद मांगी। चूहे दोस्त, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए। तुमने अगर मेरी मदद की तो आज मैं अपनी दोस्त और नदी की काफी मछलियों की मदद कर पाऊंगा और उनकी जान बचा पाऊंगा।
पर मैं कैसे तुम्हारी मदद कर सकता हूँ?
मैं बताता हूँ। दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और चल पड़े नदी की ओर। बस कुछ ही देर में मछलियाँ मेरे कांटे में फंस जाएंगी और फिर मैं आज खाने में मछली ही पकड़कर खाऊंगा। <laughs> मजा आ जाएगा। इस नदी में तो बहुत सी मछलियाँ हैं। तभी मछुआरे ने देखा कि एक मोर जो बहुत सुंदर है, बहुत खूबसूरत तरीके से नाच रहा है। मछुआरे का पूरा ध्यान कांटे से हटकर मोर पर चला गया। अरे, इतना सुंदर मोर मैंने कभी पहले मोर नहीं देखा। यह तो नाच रहा है। वाह, मजा आ गया। इसी बात का फायदा उठाकर एक चूहा मछुआरे के कपड़ों में घुस गया और दूसरे ने जोर से मछुआरे के जाल को काटना शुरू किया। अरे अरे, ये क्या? मेरे कपड़ों में क्या है? अरे बचाओ! अरे अरे, ये चूहा कहाँ से आया? अरे भागो! चूहे के काटते ही मछुआरे के हाथ से जाल छूट गया और वो दुम दबाकर जंगल से भाग गया। चूहा और मोर सोना मछली की जान बचाने में कामयाब रहे और इस तरह अब सिर्फ सोना मछली और मोर ही नहीं, चूहा भी उनका अच्छा मित्र बन चुका था। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। मोर ने अपनी दोस्त की जान बचाने के लिए चूहे का शुक्रिया अदा किया। नादान हिरन। एक हिरन था जो खूब घास खाता, लेकिन उसकी एक बड़ी बुरी आदत थी कि वह घास खाते वक्त पूरी घास को जड़ से बाहर निकाल देता। यह बात बाकी हिरन उसे समझाते, ये क्या कर रहे हो? कैसे घास खा रहे हो? पूरी जड़ से बाहर निकाल दी, ये गलत है। तुम चुप रहो, मुझे मुझे मत समझाओ, मैं जैसे चाहूं वैसे अपनी घास खा सकता हूँ। मैं तुम्हें समझाना चाहता हूँ, अगर तुम ऐसे घास खराब करोगे तो इस घास को उगने में बहुत समय लगेगा। तुम्हें समझना होगा कि इस जड़ से नहीं निकालनी चाहिए। क्यों नहीं निकालनी चाहिए? तुम अपनी घास खाओ, मुझे परेशान मत करो। मगर हिरन कभी किसी की बात नहीं मानता। एक दिन शेर ने उसे घास खाते देखा तो हिरन शेर के डर से इधर उधर भागने लगा और बड़ी दूर तक भागता रहा। बहुत ज्यादा भागने के बाद उसे एक बड़ा सा झाड़ दिखाई दिया और वह उस झाड़ के पीछे जाकर छुप गया। हा हा हा। बेचारा हिरन बुरी तरह से थक चुका था। हा हा हा। वहीं पास में दूसरा हिरन घास खा रहा था। तुम्हें क्या हुआ? तुम यहाँ कैसे और यूं भागते हुए क्यों आ रहे हो? क्या बात है? वो शेर मेरा पीछा कर रहा था। बहुत बहुत मुश्किल से जान बचाकर यहाँ पहुँचा हूँ। अरे रास्ते में कहीं छुपने की जगह ही नहीं थी। सारी घास तो तुमने जड़ से निकाल बाहर फेंक दी। हाँ, तुम ठीक कहते थे। आज के बाद इस बात का ध्यान रखूंगा। मुझे माफ करो। और इस तरह हिरन को अपनी नादानी समझ आई और दोबारा उसने ऐसी गलती नहीं की। गैया और शेर, गाय और उसका बछड़ा साथ साथ रहते थे। एक दिन गाय का बछड़ा शेर के छोटे छोटे बच्चों के साथ खेलने लगा। तुम रोज यहाँ आया करो, तुम्हारे साथ खेलना बहुत अच्छा लग रहा है। ठीक है, अब रोज आया करूँगा। अब हर रोज गाय का बछड़ा शेर के बच्चों के साथ जाकर खेलता। एक दिन गैया ने अपने बच्चे से पूछा, ये तुम रोज किसके साथ खेलने जाते हो बेटा? शेर के बच्चों के साथ। क्या कहा? शेर के बच्चों के साथ? तुम क्या कह रहे हो? खबरदार खबरदार, अगर तुम कल भी उनके पास गए, अब कभी वहां मत जाना। पर क्यों माँ? अरे वो शेर के बच्चे हैं, आज छोटे हैं, कल बड़े हो जाएंगे और फिर तुम्हें अपना भोजन बना लेंगे बेटा। और अगर उनके माता पिता ने तुम्हें देख लिया तो वो भी तुम्हें नहीं छोड़ेंगे, समझे? जी माँ। बछड़ा उदास रहने लगा। उसे अपने दोस्तों की बहुत याद आती, लेकिन वो कभी वहां नहीं जाता। इधर शेर के बच्चे भी उसे बहुत याद करते। एक दिन शेर के बच्चों ने शेर से कहा, गैया का घर कहाँ है पिताजी? क्यों, क्या बात है?
हमारा दोस्त उनका बछड़ा है, कई दिनों से वो खेलने नहीं आया। अच्छा, ऐसा है, मैं आज ही गैया से बात करता हूँ और पता करता हूँ क्या कारण है। शेर ने गैया को बुलाया और पूछा, तुम्हारा बछड़ा कैसा है? आजकल वो खेलने क्यों नहीं आता? शेर जी, वो मैंने ही उसे मना किया था आपके बच्चों के साथ खेलने के लिए। मैं बहुत डर रही थी कहीं आपने मेरे बछड़े को खा लिया तो। मगर ये गलत है। मेरे बच्चों को मैं सभी के साथ प्रेम से रहने की शिक्षा दे रहा हूँ। तुम बिल्कुल मत घबराओ और अपने बछड़े को खेलने के लिए रोज यहाँ भेजो। मैं जंगल का राजा हूँ, मगर मैं बिना किसी कारण के कभी किसी का शिकार नहीं करता। जंगल के भी कुछ कायदे कानून हैं, कुछ नियम हैं, हमें वो समझने चाहिए। आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई राजा जी, और मेरे मन का डर भी निकल गया। कल से क्या, मैं आज से ही अपने बछड़े को रोज खेलने के लिए भेजूंगी। तो इस तरह दोबारा सभी बच्चे साथ साथ खेलने लगे। वफादार कुत्ता। गोपाल का एक ही दोस्त था, उसका प्यारा कुत्ता मोती। दोनों एक साथ खेलते और खूब मस्ती करते थे। मोती सभी को बहुत अच्छा लगता था। गोपाल के दोस्त भी मोती के साथ खेलते थे। धीरे धीरे मोती अब बड़ा होने लगा। मोती, तुम यहीं पेड़ के नीचे बैठो, मैं खेल कर आता हूँ। मोती भी गोपाल के साथ जाने की जिद करने लगा। नहीं नहीं मोती, जाने दो मुझे, यहीं रुको। बेचारा मोती उदास होकर पेड़ के नीचे बैठ गया और गोपाल को खेलते हुए देखता रहा। अब हर रोज ऐसा ही होने लगा। धीरे धीरे मोती भी उदास रहने लगा। एक दिन मोती ने गोपाल को बहुत परेशान किया। पहले मोती की यही हरकतें गोपाल को अच्छी लगती थीं, पर अब गोपाल का मन मोती से भर चुका था। मोती, अब तुम मुझे बहुत परेशान करते हो। ये मोती को क्या हो गया है? इसे कहीं दूर छोड़ आता हूँ। एक दिन, चलो मोती, मैं तुम्हें कहीं घुमा के ले आता हूँ। मोती बहुत खुश हो गया। चालाकी से गोपाल मोती को दूर जंगल में छोड़ आया। छुटकारा मिला मोती से। बेचारा मोती जंगल में अकेले रोता रहा। गोपाल घर जाकर सो गया। अगले दिन सुबह गोपाल को मोती की याद आने लगी।
ये मैंने क्या किया? इतना कहकर गोपाल जोर जोर से रोने लगा। ओहो, मेरा प्यारा कुत्ता मोती, मुझे उसके साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। जंगली जानवरों ने उसे खा लिया होगा। अरे अरे, ये क्या मोती, तुम यहाँ? मुझे माफ कर दो मोती। मोती वापस आ चुका था। पूरी रात जंगल का सफर करके मोती अपने घर अब लौट चुका था। अब मैं तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ूंगा, मुझे माफ कर दो। नटखट नोनू का दांत। एक चूहा था जिसका नाम था नोनू। नोनू हर दम इधर उधर हर चीज को खाने की कोशिश करता। एक दिन वह एक अखरोट को खाना चाहता था।
अरे ये कितना अजीब सा फल है, ये कैसे खाया जाएगा? मुझे इसे खाना है।
वह अपने दांत से जोर जोर से अखरोट को तोड़ने की कोशिश करने लगा। इस बीच उसका दांत टूट गया।
अरे मेरा दांत, ओ मेरा दांत, ओहो, इस नए फल के चक्कर में मैंने अपना दांत तोड़ लिया। अब मैं क्या करूं? इसे तो मैं खा कर रहूंगा। आखिर मैंने अपना दांत भी तोड़ दिया है इसे खाने के लिए।
नोनू दोबारा कोशिश करने लगा। ऊपर का दांत तो टूट ही चुका था, मगर इस चक्कर में उसने अपना नीचे का दांत भी तोड़ लिया।
अरे मेरा दूसरा दांत भी टूट गया। ये कैसा फल है, इतना नुकसान हो गया। मैं क्या करूं?
तभी उसके दोस्त वहां आ पहुंचे।
अरे नोनू, ये क्या, तुम्हारे दांत कहाँ गए? अरे देखो ना, ये कैसा फल है। पहले मेरा एक दांत टूटा और अब दूसरा भी टूट गया।
सारे दोस्त नोनू पर हंसने लगे।
<laughs> तुम कितने नादान हो, इतना भी नहीं समझे। पहला दांत टूटने पर ही तुम्हें समझ जाना चाहिए था ये फल खाने लायक नहीं है और तुम्हारे दांत से टूटने वाला नहीं है। फिर तुमने दोबारा कोशिश क्यों की? अब क्या करूं, ये दांत वापस कैसे आएगा?
नोनू के सभी दोस्त उस पर हंसने लगे।
<laughs> ये तो वापस नहीं आएगा, मगर तुम्हें अकल जरूर आ जाएगी। हाँ।
और इस तरह नोनू को अपनी जिद के चक्कर में अपने दो दांत गंवाने पड़े।
ये मैंने क्या किया, अपनी जिद के चक्कर में अपने दांतों को खो दिया। मैं क्या करूं? <laughs>
बकरी और मुर्गी। एक दिन एक मुर्गी के पैर में चलते चलते बड़ा सा कांटा चुभ गया। ओ, बचाओ बचाओ, कोई मेरी मदद करो, ओ बहुत दर्द हो रहा है। वहीं पास में एक बकरी घास खा रही थी।
अरे मैं ये तो मदद कौन मांग रहा है? चलो चल कर देखती हूँ। मैं क्या हुआ तुम्हें, इतनी चिल्ला क्यों रही हो?
मेरे पैर में कांटा चुभ गया है, बहुत दर्द हो रहा है, चला भी नहीं जा रहा। मेरा कांटा निकाल दो बकरी, मेरी मदद करो, नहीं तो मुझे अकेला और घायल पाकर कोई भी मेरा शिकार कर सकता है।
मैं
जरूर जरूर। बकरी ने मुर्गी का कांटा निकाल दिया, मगर मुर्गी के पैर में घाव बहुत बड़ा था, सो चलना बहुत मुश्किल हो गया था।
शुक्रिया बकरी बहन, मगर मैं अब चल नहीं पा रही, कुछ करो।
बकरी बहुत अच्छी थी, उसने मुर्गी को अपनी पीठ पर बिठा लिया और उसके घर भी छोड़कर आई।
अच्छा, अब मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखना।
तुम बहुत अच्छी हो, तुमने मेरी बहुत मदद की, मैं तुम्हारा ये एहसान कभी नहीं भूलूंगी।
ऐसा कुछ नहीं है, हम सब इसी जंगल में रहते हैं, हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए। मैं चलती हूँ, अपना ख्याल रखना और दवाई भी लगा लेना। मैं।
और इस तरह मुर्गी की जान एक बकरी ने बचाई। सांप और चींटी। एक बड़े से पेड़ पर एक लंबा सा ताकतवर सांप रहता था। उसके पेड़ के पास चींटियों का बड़ा सा घर था, जहां सभी चींटियां मजे से रहती थीं। सांप पेड़ के ऊपर से उन्हें देखता रहता। सांप बहुत शैतान था। वो जब भी अपना शिकार ढूंढने निकलता, जानबूझकर अपनी पूंछ से चींटियों का घर तोड़ देता। हाँ हाँ, बहुत भूख लगी है, चलो जंगल की सैर पर निकला जाए। और इन चींटियों को भी कई दिनों से सताया भी तो नहीं, आज ही इन्हें मजा चखाता हूँ। सावधान दोस्तों, देखो वो सांप यहीं आ रहा है, खुद को बचाओ। इस सांप ने तो परेशान कर दिया है। जब भी पेड़ से नीचे आता है हमारे घर को नुकसान पहुंचाता है और पल भर में हमारी सारी मेहनत बर्बाद हो जाती है। हमें कुछ करना होगा।
हाँ, मगर कैसे? मैंने इस सांप को सबक सिखाने का उपाय सोच लिया है। क्या उपाय? हम कहीं और जाकर अपना घर बनाएंगे? नहीं, हम जहाँ जाएंगे ये वहीं आ जाएगा। हमें इसे सबक सिखाने के लिए कुछ और करना होगा। मैंने कुछ सोचा है। जब सांप वापस लौटा और अपने पेड़ पर चढ़ गया, वहां पहले से रानी चींटी अपने सेनापति के साथ पेड़ पर छुप कर बैठी थी। जैसे ही सांप सुस्ताने बैठा और उसने अपनी आंखों को खोला, तुरंत चींटियों ने लाल मिर्च डालकर सांप की आंखों पर हमला कर दिया। अरे बचाओ, बचाओ, ये क्या हुआ? अरे बचाओ, बचाओ, ये क्या? मेरी आंखों में इतनी जलन कैसी? मुझे कुछ दिखाई क्यों नहीं दे रहा? अरे ये कौन है? बचाओ, बचाओ। <laughs> अब तुम्हें पता चला, दूसरों को सताने में तुम्हें बहुत मजा आता है ना? आज तुम्हें भी हम सता के मजे ले रहे हैं। मुझे माफ कर दो, मैं अब कभी ऐसा नहीं करूंगा। मुझे बचाओ, मुझे बचाओ। तभी चींटियों ने पानी डालकर सांप की आंखों को धो दिया और उससे वादा लिया कि वो कभी चींटियों का घर नहीं तोड़ेगा। मैं वादा करता हूँ, इस तरह की शैतानी अब नहीं करूँगा। तुम्हें कभी परेशान नहीं करूँगा।
Please subscribe.